Hello everyone, welcome to this channel. So आज हम लोग economics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं, ओके। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2022 के जो बच्चे बोर्ड देने वाले हैं उन लोगों के लिए, ओके। सो देखो, हम लोग वन बाय वन करके सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस देख लेंगे। And I would like to say one thing कि देखो, हमारा एग्ज़ाम तो अभी हुआ ही नहीं है, सिलेबस जब से चेंज हुआ है तो पेंडेमिक की वजह से, कोरोना की वजह से एग्ज़ाम्स हुए ही नहीं है। तो जो भी मैं आप लोगों को ये क्वेश्चंस बता रही हूँ ये किस बेसिस पर है, ये जो पेंडेमिक से पहले हम्म, जो भी एग्ज़ाम होते थे और ये सारे जो क्वेश्चंस है, देखो अब एक और क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा कि सिलेबस तो चेंज हो गया, तो बच्चों सिलेबस चेंज हुआ है बट पूरी तरह से नहीं हुआ है, बहुत से टॉपिक्स चेंज हुए हैं, लेकिन जो बहुत ज़्यादा है वो पहले के ही सेम है, बस कुछ थोड़े बहुत चेंज कर दिए गए हैं। सो जो क्वेश्चंस हर बार पूछा जाता था वही इस बार भी मैं आप लोगों के एज एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रही हूँ, ओके। सो हम लोग वन बाय वन करके सारे चैप्टर्स के देख लेंगे। सबसे पहले first chapter, okay, chapter number 1, introduction to micro and macro economics. तो इसमें ये देखो, हमने पहले ही देखा, वेटेज का वीडियो भी मैंने अपलोड किया, अगर आप लोगों ने देखा होगा तो हमारा फर्स्ट चैप्टर जो है वो 7 मार्क्स के लिए आने वाला है, ओके, 7। तो इस 7 मार्क्स के लिए अगर आप ये पढ़ लोगे, जितने क्वेश्चन मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रही हूँ तो काफ़ी है, ओके। ये scope of micro economics, now second partial equilibrium, third lumping method, fourth question explain the features of micro economics, and fifth explain the scope of macro economics, okay. So देखो, अगर आप लोगों को बस पास होना है ऐसे तो गोल मत रखो कि बस पास ही होना है, ओके, क्योंकि देखो जो गोल 90 का रखता है ना उससे 80 मिलता है। सो ऐसे भी रखोगे गोल कि बस पास होना है तो फिर पता नहीं क्या ही होगा, ओके। सो इसलिए ऐसा रखो कि मुझे बहुत अच्छा परसेंटेज चाहिए और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मत पढ़ के जाओ, पूरा बुक पढ़ के जाओ, ओके। लेकिन ये सबको थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंस दो, ओके। आपको अगर आपको बहुत अच्छा परसेंटेज चाहिए तो आपको पूरी बुक ही पढ़नी होगी, लेकिन ये जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों को बता रही हूँ इसको आप लोगों को थोड़ा अच्छे से प्रिपेयर करना है, ओके। चलो, तो हमने फर्स्ट चैप्टर का देख लिए हैं, अब हम क्या करेंगे, सेकंड चैप्टर पे आएंगे। या सो सेकंड चैप्टर क्या है हमारा, यूटिलिटी एनालिसिस, ओके। सो देखो यूटिलिटी एनालिसिस में फर्स्ट हमारा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो क्या हो जाएगा, types of utility, okay. Now next question, concepts of utility, and this one is also very important, okay. Third, state and explain the law of diminishing marginal utility with assumption and exceptions, okay. चलो हमने सेकंड चैप्टर भी देख लिया है, बस आप लोगों को देखो पता ही है, अगर आप लोगों ने पढ़ा है कि क्या इंपॉर्टेंट है और क्या नहीं है, बस ये जो क्वेश्चंस है, ओके, ये एक बार देख लो कि इससे रिलेटेड आप लोगों को बहुत कुछ पूछा जाएगा, हमेशा पूछा जाता है, तो इस बार भी पूछा जाएगा, ओके, और इसे बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लो। Now chapter number 3 eight demand analysis, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट ये है, individual demand schedule. Second question, market demand curve.
types of demand, and fourth question determinants of demand, law of demand and its assumptions and exceptions, variation in demand, and the last one is changes in demand. Okay, so देखो हमारा ये जो ये चैप्टर भी जो है थर्ड ए डिमांड एनालिसिस, ये भी हमारा वेटेज 8 मार्क्स के लिए, इस चैप्टर से हमें 8 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, और इस चैप्टर से जो बहुत एकदम होते हैं ना, जो आपके सारे मार्क्स मिल जाए आप लोगों को, अगर आप ये चैप्टर भी पढ़ोगे तो आपको बहुत ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव्स वगैरह इससे बहुत कुछ पूछा जाएगा। ओके, थ्री ए एंड थ्री बी से। ओके, चलो ठीक है, अभी हम लोग आगे chapter number three B elasticity of demand. Okay, now first type of elasticity of demand. Okay, method of measuring price elasticity of demand, and this one is last total expenditure method. ये चैप्टर में बस ये तीन क्वेश्चंस एकदम इंपॉर्टेंट समझ के अपने दिमाग में बिठा लो। Okay, chapter number 4 analysis, uh, supply analysis. Okay, explain the concept of total cost and total revenue, explain determinants of supply, state the state and explain law of supply with exceptions, concepts of cost and revenue. देखो जहाँ पर जो एक्सेप्शंस दिया है ना, तो खाली एक्सेप्शंस ही इंपॉर्टेंट समझ के चलो, ठीक है। जहाँ पे देखो अजम्पशंस और एक्सेप्शंस जो दोनों भी बताना है, तो मैंने आप लोगों को वो भी बोला है कि दोनों भी पढ़ लो, लेकिन जहाँ पे एक्सेप्शंस बोला है वहाँ पे एक्सेप्शंस ही पढ़ो। ओके, चलो ठीक है। Now chapter number 5, forms of market. Explain the meaning of monopolistic competition with its feature and explain the meaning of perfect competition with its feature. ये दोनों एकदम अच्छे से पढ़ लो। ओके गाइस, ये चैप्टर में से भी हमारा 7 मार्क्स का आने वाला है क्वेश्चंस, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं चैप्टर नंबर 6 इंडेक्स नंबर की तरफ। सो इंडेक्स नंबर में हमें 3 क्वेश्चंस जो बहुत इंपॉर्टेंट बोला गया है, या जैसे कि मैंने एनालिसिस किया है कि कौन से हर बार पूछा गया है, एंड then मैं आप लोगों को वो बता रही हूँ। ओके, सो ये चीज़ हर बार पूछी जाती है क्योंकि उन लोगों को लगता है कि ये हर बच्चे को इस चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। ओके, सो आप लोग ये पढ़ के जाओ क्योंकि हर बार पूछा जाता है, तो इस बार भी बहुत से चांसेस है एग्जाम में आने के। ओके, सो चैप्टर नंबर 6 में ये 3 क्वेश्चंस कर लो आप लोग। Okay, explain the features of index number, explain the significance of index number in economics and explain the steps involved in construction of index number. Okay, मैं चाहती हूँ कि ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने, बस आप लोग जो मेन देखो आप लोगों का सबसे चीज़ जो है ना मेन कंसंट्रेशन बस यही होना चाहिए कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है। ओके, सो इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा क्विक जा रही हूँ कि बस आप लोग ये देख लो या फिर आप लोग कॉपी कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मतलब सबसे एकदम टॉप प्रायोरिटी में रखो और इसको ही सबसे पहले पढ़ो। अगर आप लोगों का पढ़कर नहीं हुआ तो इस चीज़ को ही सबसे पहले पढ़ो। ओके, चलो ठीक है, अब हम लोग चैप्टर नंबर 7 नेशनल इनकम के क्वेश्चंस देख लेंगे। First question, output method of measurements of national income, and second, explain the practical difficulties involve in the measurements of national income. Now this one, explain the income method and expenditure method of measuring national income. ठीक है, 7 चैप्टर भी हमने देख लिया, अब हम आ जाते हैं 8 की तरफ। So chapter number 8, public finance in India. तो इसके हमें 5 क्वेश्चंस दिए हुए हैं important. Okay, first one is types of taxes, government budget. Third question, direct tax and indirect tax. इससे बहुत कुछ पूछा जा सकता है, ठीक है। Objective, direct tax and indirect tax बहुत अच्छे से पढ़ लो, एकदम छोटी छोटी डिटेल्स भी उसकी एकदम डीपली पढ़ लो, क्योंकि कुछ भी पूछा जा सकता है और स्पेशली ऑब्जेक्टिव्स में बहुत आते हैं टाइप्स ऑफ टैक्सेस टैक्सेस वगैरह के। Fourth question, state the types of and importance of government budget. Now last question, last question of this chapter, okay, explain various reasons for the growth of expend, public expenditure. चलो अब हमारा एक चैप्टर और रह गया। देखो एक्चुअली देखो ये चैप्टर जो 9 है ना, इसका ही लास्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बता रही हूँ, क्योंकि चैप्टर 10 की देखो सिर्फ और सिर्फ वेटेज कितना दिया गया है। चैप्टर 10 का वेटेज सिर्फ 4 मार्क्स का दिया और उसमें से कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। मतलब देखो अगर आप लोगों को परसेंटेज चाहिए, आप लोग चाहते हो कि एग्जाम में कुछ भी ना छूटे, तो चैप्टर 10 पढ़ लो, लेकिन आपका अगर पढ़कर नहीं हुआ तो आप चैप्टर 10 स्किप कर सकते हो। ओके, इतनी कुछ बड़ी बात नहीं है, उसमें 4 मार्क्स की बात है। देखो 4 मार्क्स बहुत होते हैं एग्जाम में, I know, but अगर कुछ भी नहीं पढ़ के हुआ तो ये गलती बिल्कुल मत करना कि चलो छोटा दिख रहा है, अगर आप लोगों को ईजी लगता है foreign trade of India 10 chapter तो वो पढ़ लेता हूँ, और उसमें जितने में आप 10 पढ़ोगे उतने में आपका शायद सेकेंड थर्ड फर्स्ट जो भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है जिसकी वेटेज ज़्यादा है वो भी हो जाए। तो एक बात ध्यान रखो, सबसे पहले जो वेटेज जिसका ज़्यादा है वो आप लोगों को पढ़ना है। ओके, अगर आप लोगों का नहीं हुआ है पढ़ के, देखो मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियो बनाए हैं, मैंने हर एक में आप लोगों को ये सजेस्ट किया है कि अगर आप लोगों का पढ़कर नहीं हुआ तो आप भूल जाओ चैप्टर ये चैप्टर वो, अब जिसका वेटेज सबसे ज़्यादा वो मैं सबसे पहले पढ़ूंगा या पढ़ूंगी, ऐसे अपना गोल रखो। ओके, अब चैप्टर का मतलब चैप्टर का जो हमें दिया होता है ना चैप्टर 1 2 3, इसको भूल ही जाओ। अब क्या देखना है आपको, सिर्फ और सिर्फ वेटेज, और वेटेज के हिसाब से ही डिसाइड करना है कि पहले क्या पढ़ूंगा। ओके, चलो ठीक है, chapter 9 money market and capital market in India.
So first, explain the functions of commercial bank. Second, explain the role of capital market in India. And third one, explain the role of money market in India. And fourth and our last question, explain the functions of RBI. Okay, चलो तो हम लोगों ने वन बाय वन करके सारे चैप्टर्स के मैंने आप लोगों को नाइन तक के बता दिया। अब प्लीज़ कोई ये कमेंट मत करना कि टेन चैप्टर का तो बता ही नहीं बच्चों, उसमें से कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपको परसेंटेज चाहिए, अच्छा आप कुछ भी नहीं छोड़ना चाहते हो तो chapter number ten which is foreign trade, which is foreign trade of India हो, तो ये भी पढ़ लो। अगर आप लोगों को ऐसा है कि पास ही होना है, which is very wrong, okay, ऐसा बिल्कुल मत सोचो कि पास ही होना है, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि जो बंदा सोचता है कि मेरे को नाइन्टी लाने हैं तो जाके उसके एटी तक आते हैं, ओके। सो आप लोग अगर सोचोगे कि मेरे को थर्टी फाइव लाने पास ही होना है तो सोचो क्या होगा, मुझे वो बोलना नहीं है, बट सोच लो क्या होगा, ओके। अगर उस चीज़ के लिए प्रिपेयर हो तो ठीक है, मत पढ़ो, बट अगर आप लोगों को परसेंटेज अच्छे चाहिए तो सभी चीज़ अच्छे से पढ़ के जाओ। और चैप्टर टेन में से कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने चैप्टर नाइन तक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो मैंने आप लोगों को बता दिया। होपफुली आप लोगों को ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ गई होगी। अगर आप लोगों को स्टिल कोई डाउट आ रहा है तो मुझे पूछ लो, okay. And thanks for watching, please share.